नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, हम लोग कॉमिक्स पढ़ रहे थे Ek naya ituhaas, जो कि वंडरमैन परमाणु की कॉमिक्स है। इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है। पहले पार्ट में मैंने इस कॉमिक्स को 20 पेज तक कवर कर लिया था। अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को शुरू करते हैं। उस हमले से लहराकर नीचे गिरे परमाणु की आंखें उस समय अविश्वास से फटती चली गई जब उसे हमलावर नजर आया। ओह नो, इतना बड़ा बाज! मेरी किस्मत अच्छी थी जो मैं उसके भयानक पंजों में फंसने से बच गया, लेकिन वो नीचे आकर मुझ पर हमला नहीं कर रहा है। इसका मतलब इस बाज का इंतजाम सिर्फ इसलिए किया हुआ है कि कोई उड़कर या हवा में लहराकर उस किताब तक ना पहुंच पाए। लेकिन उससे क्या होता है, मैं फर्श पर चलकर तो उस किताब तक पहुंच सकता हूँ। उफ। अगले ही पल परमाणु को पता चल गया कि फर्श पर चलकर काली किताब तक पहुंचना और भी ज़्यादा मुश्किल था, क्योंकि फर्श पर मौजूद थी कहीं गिला मॉन्स्टर। गिला मॉन्स्टर छिपकली वर्ग की एक ऐसी प्रजाति जिसे देखकर डायनासोरस युग की याद आती है। उन्हें अपनी तरफ बढ़ता देखकर निश्चय ही परमाणु के शरीर में सनसनी दौड़ जाती। अगर फिलहाल उसकी आंखें देखने लायक होती। उसकी आंखें तो वार की मार और पीड़ा की अधिकता से बंद थी और अब वे आंखें हमेशा के लिए बंद होने जा रही थी, क्योंकि परमाणु एक गिला मॉन्स्टर को खतरनाक शिकंजे में जकड़ा जा चुका था। एक पीड़ा पर जब दूसरी पीड़ा हावी हुई तो परमाणु को उस खतरे का आभास हुआ। उफ, मेरे चारों तरफ कई भयानक गीला मॉन्स्टर छिपकलियां मौजूद हैं। एक ने मुझे बुरी तरह अपनी जकड़ में जकड़ा रखा है और उसकी ये जकड़ मेरी हड्डियां को तोड़े दे रही है। अब अगर अपनी जान बचानी है तो मुझे तुरंत खुद को इसकी पकड़ से छुड़ाना होगा, क्योंकि इसने न सिर्फ मेरे हाथ पांव को बुरी तरह जकड़ रखा है बल्कि मेरे गले पर भी अपने पूंछ लपेट रखी है। ऐसे में मैं ना अपने हाथों से अपनी बेल्ट का स्विच दबा सकता हूँ और ना बोलकर ट्रांसमिट हो सकता हूँ। उफ। उस दूसरे गिला मॉन्स्टर ने मुझ पर अपनी पूंछ के वारों की बौछार कर दी है। मुझे लगता है कि इसके पूंछ में जाने से पहले मुझे लगता है इसके मुंह में जाने से पहले मैं उसकी पूंछ के प्रहारों से मारा जाऊंगा, और शायद ऐसा हो भी जाए, क्योंकि मैं अपनी पूरी ताकत लगाने के बाद भी इसकी पकड़ से छूट नहीं पा रहा हूँ। आ पीड़ा के साथ साथ अब परमाणु के चेहरे पर चिंता भी नजर आने लगी थी।
जबकि खुशी की अधिकता से दमक रहा था खूंखार चंगेजी का चेहरा। <laughs> तुझ जैसा विज्ञान की आधुनिकतम शक्ति से लैस इंसान ऐसे मारा जाएगा, ये किसी ने सोचा भी नहीं होगा। इन खतरनाक जानवरों को विश्व के घने जंगलों से ढूंढकर यहाँ मंगवाने में मेरा जो लाखों डॉलर खर्च हुआ था, वो आज वसूल हो जाएगा। <laughs> खूंखार चंगेजी क्या जानता था कि परमाणु का गिला मॉन्स्टर का भोजन बनने का कोई इरादा नहीं था। इन गिला मॉन्स्टरों से बचने का एक रास्ता जो दिखाई दे रहा है, हालाँकि उसके सफल होने के चांस बहुत कम है, लेकिन फिर भी ऐसे टाइम में कोशिश करने में, करके देखने में क्या हर्ज है। मुझे सिर्फ थोड़ी सी ताकत लगाकर अपने शरीर के निचले हिस्से को उस गीला मॉन्स्टर की पूंछ के सामने करना है जो मेरे शरीर से आकर टकरा रही है, और ऐसा मुझे तब तक करते रहना है जब तक कि कोई गिला मॉन्स्टर मुझे अपना निवाला नहीं बना लेती या फिर गिला मॉन्स्टर की वो लहराती हुई पूंछ मेरी बेल्ट के बटनों से नहीं आ टकराती। इस बार पूंछ परमाणु के बेल्ट से आ टकराई थी और इसी के साथ परमाणु अपनी जान बचाने में सफल हो गया, क्योंकि उसका शरीर छोटा होकर गीला मॉन्स्टर की पकड़ से छूट चुका था और अब दोबारा पकड़े जाने का उसका कोई इरादा नहीं था, इसलिए वो तेज़ी से लपक कर सेफ तक पहुंचा और उसे खोलकर उसमें से काली किताब हासिल कर ली। अब परमाणु काली किताब लेकर जैसे ही हवा में लहराया वैसे ही, उफ, हवा में लहराने से पहले इसे तो मैं भूल ही गया था। बाज की निगाहें बड़ी तेज होती है, इस छोटे रूप में भी मैं इससे नहीं बचा रह सकता, इसलिए अच्छा यही है कि अपने आप को और भी छोटा करके यहाँ से निकल जाऊं। छोटा होकर परमाणु न सिर्फ बाज की आंखों से बल्कि खूंखार चंगेजी की आंखों से भी ओझल हो चुका था। अरे परमाणु एकाएक कहाँ गायब हो गया? लेकिन वो काली किताब के साथ गया कहाँ? मैं यहाँ हूँ चंगेजी, और मैं तुझे सिर्फ ये बताने आया हूँ कि मैंने वर्षों से चली आ रही इस किंवदंती को झूठा साबित कर दिया है कि इस काली किताब को जिसने भी हासिल करने की कोशिश की वो मारा गया। इस समय तेरा इरादा ज़रूर मुझसे लड़कर अपने नाम की खूंखारता प्रकट करने का होगा, लेकिन अफसोस फिलहाल मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं, क्योंकि मुझे इस किताब को लेकर दिल्ली पहुंचने की जल्दी है। लेकिन तेरा ये इरादा मुझ पर उधार रहा। मैं वादा करता हूँ कि जल्द ही मैं यहाँ लौट कर आऊँगा और ये देखूँगा कि खूंखार जंगेजी कितना खूंखार है। तब तक के लिए विदा। खूंखार चंगेजी की जलती आंखों के सामने ही ट्रांसमिट होकर परमाणु जल्दी दिल्ली के इतिहास के सामने आ पहुँचा था। शाबाश परमाणु, शाबाश, आखिर तू काली किताब ले ही आया। वाह वाह, मैंने तेरा काम पूरा कर दिया है इतिहास। अच्छा, अब अच्छा यही है कि तू इस घोड़े में बंद बच्चे को छोड़ दे। छोड़ देता हूँ, छोड़ देता हूँ। मैं अपनी बात झूठी करके अपने इतिहास को कलंकित क्यों करूँ? इतिहास के रिमोट का स्विच दबाते ही लकड़ी के घोड़े के पेट में बना दरवाज़ा खुल गया और निकलो बच्चों, जल्दी निकलो, अब तुम आज़ाद हो। राहत से बच्चे को घोड़े के पेट से बाहर निकलता देखता परमाणु अचानक चौंक पड़ा। अरे ये क्या, तूने घोड़े का दरवाज़ा क्यों बंद कर दिया इतिहास? अभी तो आधे ही बच्चे घोड़े से बाहर आए हैं। आधे बच्चे तो बाहर आने ही थे क्योंकि तूने आधा ही काम किया है। क्या मतलब? मतलब ये परमाणु कि इस काली किताब को लाकर तूने अभी सिर्फ मेरा आधा काम किया है, अभी तो आधा काम बाकी है। अरे इतिहास, ये ये तो क्या कर रहा है परमाणु? अरे छोड़ मेरा गिरेबान, इतनी कसकर गिरेबान पकड़ेगा तो मैं टे बोल जाऊंगा, और अगर ऐसा हो गया तो फिर घोड़े से बंधे उस बम को कौन डिफ्यूज करेगा जो अगले दो मिनट में फटने वाला है। ओह, जल्दी से मेरा गिरबान छोड़ो परमाणु, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। परमाणु ने तुरंत ही इतिहास का गिरेबान छोड़ा। इतिहास बम की घड़ी को रोकता हुआ बोला, मैंने बम की टाइम घड़ी को बंद कर दी है, लेकिन तूने फिर कोई ऐसी कोशिश करी तो ये फिर चालू हो जाएगी, और इस बार मैं उसे रोकूंगा नहीं। हाँ, क्या चाहते हो तुम? अब आया ना लाइन पर। अब मैं तुझे बताता हूँ कि मैं क्या चाहता हूँ। ले इस काली किताब का ये पन्ना संभाल और इसे पढ़कर निकल जा वहाँ जहाँ का जिक्र इस किताब में है। वहाँ से तू सफल होकर आएगा या नहीं ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन इतना पता है कि तू आए या ना आए, इतिहास एक नया इतिहास तो बनाएगा ही। <laughs> ब्राज़ील में अमेजन के भयानक जंगल, जिनके बारे में प्रसिद्ध है कि उसके असंख्य वृक्षों की ऊंचाइयां सूर्य की किरण को धरती तक पहुंचने से पहले ही मार डालती है। छाया जिनकी घनी पत्तियों में फंसकर अपना दम तोड़ देती है। उन्हीं खतरनाक जंगलों के बीचों बीच खोपड़ी की आकृतियां के घने वृक्षों के बीच बसा है वो खूंखार नरभक्षी कबीला बाग्रोसा, जिसके सरदार गुबरीला के कब्जे में है ब्राज़ील के तबाही के देवता जाग्रोसा का लोहे से बना वो ऐतिहासिक कवच, जिसे पहनकर कोई भी जाग्रोसा जैसा तबाही का दूत बन सकता है। बागरोसा का सरदार गुबरीला के नरभक्षी और काले जादू का ज्ञाता होने के साथ साथ तबाही के देवता जाग्रोसा के कवच का धारक होना ही वो कारण है उस कवच को पाने की कोशिश जिसने भी की वो बन गया काला इतिहास।
लेकिन मुझे ब्राज़ील के इन जंगलों की खाक छान कर वो ढाई मन लोहे का ऐतिहासिक कवच हासिल करना है, क्योंकि अगर मैं ऐसा नहीं कर पाया तो इतिहास नामक वो शैतान उन बावन बच्चों को काला इतिहास बना देगा जो उसके कब्जे में है। लेकिन जिस कवच को खूंखार चंगेजी जैसे साधन संपन्न अपराधी प्राप्त करने की ना सोच सके, उसे क्या मैं हासिल कर पाऊंगा? खैर, जो होगा सामने आ जाएगा। फिलहाल तो मैं परमाणु छल्लों की मदद से इन घने पेड़ों के बीच रास्ता बनाता हुआ नीचे पहुंचूं, क्योंकि मुझे वे पेड़ दिखने लगे हैं जिनकी आकृति खोपड़ी के आकार की है। परमाणु छल्लों की मदद से घने पेड़ों के बीच रास्ता बनाते हुए परमाणु को जमीन तक पहुंचने में ज़्यादा देर नहीं लगी, लेकिन जैसे परमाणु के पांव जमीन को छुए वैसे ही वाह, उफ, ये क्या बला है। उस बला से बचने के लिए परमाणु संभला ज़रूर था, लेकिन उफ, उसके कंधे के मांस को उसके पंजों में फंसने और उसे अपने कंधों से अलग होने से ना बचा पाया। उफ, अपनी पीड़ा से उबर कर परमाणु ने जब तक उस बला पर वार किया तब तक उफ, वो तो बड़ी तेजी से लहरा कर पेड़ों के झुरमुट में गुम हो गया। लेकिन मैं उसका पीछा नहीं कर सकता, क्योंकि एक तो उन घने पेड़ों के बीच उसके पीछे उड़ना खतरे से खाली नहीं है और ऊपर से वो बेल अद्भुत तरीके से मेरे पैरों से लिपट कर ऊपर बढ़ती जा रही है। मुझे अपने परमाणु छल्लों से इसे नष्ट करने में थोड़ा समय लगेगा। परमाणु का इस मुसीबत से जूझने का दौर शुरू हो चुका था, जिसमें निश्चय ही बढ़ोतरी होने वाली थी। मांस, इतनी मांस, आह, कितनी भीनी भीनी सुगंध बसी है इस इंसानी मांस में। ठीक ऐसी ही सुगंध कुछ सालों पहले उन मनुष्य को मांस से आई थी जो जंगल में भटकते हुए यहाँ आ पहुँचे थे। देवता जागरोसा को बलि चढ़ाने के लिए ये मांस एकदम उपयुक्त है। पपोला, जाओ उसके स्वागत की तैयारी करो। जो आज्ञा सरदार। इसी बीच परमाणु, ओफ, जाने यहाँ लोग कैसे रहते हैं। यहाँ के तो कीड़े मकोड़े भी ऐसे हैं कि अगर इनके पल्ले कोई आदमी पड़ जाए तो ये उसे पल भर में चट कर जाए। उन कीड़ों मकोड़ों से बचकर हवा में लहराकर परमाणु जैसे ही आगे बढ़ा वैसे ही ट्विंक ट्विंक।
परमाणु को आभास हो गया कि वो मौत के मुंह में आ चुका है। वे सैकड़ों भाले उसे निशाना बनाने के लिए सनसना उठे थे, जो वहाँ मौजूद पेड़ों से छूटे थे। उफ, मेरे शरीर को छलनी कर देने को तत्पर ये भाले उन पेड़ों की तरफ से आए हैं, लेकिन उन्हें फेंकने वाला कहीं नज़र नहीं आ रहा है। ओह, वे भाले तो उन पेड़ों से अपने आप छूट रहे हैं। किसी यांत्रिक प्रक्रिया द्वारा, क्योंकि जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता जा रहा हूँ, पेड़ों से भाले का छूटना और भी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। आह! मुंह से निकली चीख और शरीर में दौड़ गई दर्द की लहर ने परमाणु को वो निर्णय लेने के लिए मजबूर कर दिया। इस रास्ते पर इस रूप में आगे बढ़ने का मतलब अपनी जान खोना है, इसलिए अकलमंदी इसी में है कि मैं अपनी बेल्ट में लगा मॉलिक्यूलर कॉम्पैक्टर स्विच दबाकर अपने आप को इतना छोटा कर लूं कि इन भालों की जानलेवा बरसात के बीच में से होकर आराम से सुरक्षित जगह पहुंच जाऊं थोड़ी ही देर में। उफ, मेरी जगह कोई और होता तो मौत ने उसे कब को अपनी गोद में समेट लिया होता, लेकिन अब मैं मौत के उस दरवाजे से सुरक्षित बाहर निकल आया हूँ, इसलिए अब मुझे और ज़्यादा सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि मुझ पर हुआ यह हमला बता रहा है कि मैं बागरोसा कबीले के आसपास ही हूँ। ओह! अचानक परमाणु का जिस्म बिना बेल्ट के हवा में लहरा गया। इस कहानी को यहीं समाप्त करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट थ्री में। तब तक के लिए बाय। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना।